दोस्तों, जनरली सारे बैंक यहाँ पे 2.75% से लेकर 4% तक savings अकाउंट पे इंटरेस्ट देते हैं, बट NiyoX app के सेविंग अकाउंट पे आपको 7% तक इंटरेस्ट मिलता है। तो नीचे दिए लिंक से नियो ऐप को जरूर डाउनलोड करिए और 7% इंटरेस्ट देने वाला अकाउंट जरूर खोलिए। दोस्तों, पैसों का सारा खेल आपके Mindset का है। जी हाँ, अगर आप ध्यान से देखें तो एक अमीर आदमी और एक गरीब आदमी के जो बॉडी के लेवल पे अगर आप फर्क को देखें तो कोई डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। भगवान ने चाहे वो अमीर व्यक्ति हो या गरीब व्यक्ति हो, दोनों को एक जैसा ही बनाया है। बट बात करें उनके Mindset के बारे में कि एक गरीब व्यक्ति का Mindset कैसा है और एक अमीर व्यक्ति का Mindset कैसा है, तो यहाँ पे Mindset के लेवल पे एक गरीब व्यक्ति में और एक अमीर व्यक्ति में आपको बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा। और वास्तव में अगर कोई गरीब है तो वो अपने Mindset की वजह से ही वहां पे गरीब है, और अगर कोई अमीर है तो वो अपने Mindset की वजह से ही अमीर है। तो ऐसे में अगर कोई भी व्यक्ति अपनी फाइनेंशियल सिचुएशन को बदलना चाहता है तो उसे सबसे पहले अपने Mindset के ऊपर काम करना होगा। और Mindset के ऊपर काम करने के लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले आप Mindset को ठीक ढंग से समझने की कोशिश करें कि ये कैसे काम करता है। तो दोस्तों, हमारा Mindset इमोशन से चलता है, ज़्यादातर भावनाओं से ही चलता है, ये लॉजिक से कम चलता है। तो अगर आप भावनात्मक रूप से स्ट्रांग है, इमोशनल रूप से स्ट्रांग है और अपनी भावनाओं पर कंट्रोल कर पा रहे हैं तो आप अपने Mindset को कंट्रोल कर पाएंगे और उसे सही डायरेक्शन देकर आप यहाँ पे पैसों को सही ढंग से कंट्रोल भी कर पाएंगे। और आज के इस वीडियो में मैं आपसे Mindset को लेकर ही कुछ ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिससे कि आप समझदारी से पैसों को खर्च करने में आपको हेल्प मिलेगी और आप पैसों को समझदारी से खर्च करते हुए पैसे के ऊपर बेहतर कंट्रोल पाएंगे। तो यहाँ पर पैसों को बचाने या उसे समझदारी से खर्च करने का Mindset के लेवल पर जो पहला तरीका है वो ये है कि सबसे पहले आप अपना ग्रेटिट्यूड शो करें, यानी कि आप भगवान को इस बात का धन्यवाद करें कि आप जो पैसे कमा रहे हैं उसके लिए आप शुक्रगुजार हैं भगवान के। और जैसे ही आपको आपकी सैलरी मिलती है या फिर जो भी आपको पेमेंट आता है, तो अगर पॉसिबल हो तो उस पैसे को, उस सैलरी को आप अपने गॉड, अपने भगवान के सामने उसे रखकर सबसे पहले आप भगवान को thank you करें कि हाँ, आपने जो भी कर्म किए हैं और जिस तरह से भगवान ने आपको रखा है इसकी बदौलत आपने वो पैसे कमाए हैं और इसके लिए आप उनके शुक्रगुजार हैं। और फिर भगवान से और खुद से आप एक प्रॉमिस करें, एक वादा करें कि ये जो पैसे आपने अपनी मेहनत से जो कमाए हैं उसे आप बहुत ही सोच समझकर, बहुत ही समझदारी से खर्च करेंगे। और जो भी आपने खर्च का प्लान बनाया हुआ है पहले से, यानी कि जो भी आपका बजट है उस बजट के अकॉर्डिंग ही खर्च करेंगे और बिल्कुल फिजूल खर्ची नहीं करेंगे। तो ये है पहली चीज जो आपको अपने Mindset में डेवलप करना है कि आपको सबसे पहले अगर आपको कोई भी कमाई हो रही है, चाहे वो जॉब के थ्रू हो या किसी और तरीके से हो, तो उस पैसे की, उस कमाई को आपको भगवान के सामने रखकर सबसे पहले अपना ग्रेटिट्यूड शो करना है और एक वादा करना है, एक प्रॉमिस करनी है कि आप इसे समझदारी से पूरे महीने में या फिर आगे जैसे भी उसे खर्च करेंगे। और दोस्तों, Mindset को बदलने के लिए जो दूसरी चीज है वो है कि आप अपनी आमदनी का एक हिस्सा, जो भी आपको ठीक लगे, वो हो सकता है 2% हो, 5% हो, 10% हो, जो भी आपको ठीक लगे उस पैसे से आप दूसरे जरूरतमंद और गरीब लोगों के लिए मदद करें, उन्हें उनके लिए खर्च करें। जी हाँ दोस्तों, ये चीज आपके mindset को बहुत तेजी से बदल सकती है और आपका mindset बहुत ऊपर का हो सकता है। जब आप किसी की मदद करते हैं फाइनेंशियली खास तौर से, तो आपको वहां पे जरूर अच्छा फील होता है और वो जो फीलिंग है वो फीलिंग आपको हमेशा मोटिवेट करेगी कि आप और ज़्यादा पैसे कमाएं ताकि आप और ज़्यादा लोगों की मदद कर सकें। अगर आप सिर्फ और सिर्फ खुद के बारे में सोचेंगे तो भगवान भी यही सोचेगा कि ये स्वार्थी आदमी है, ये कभी दूसरों की मदद करता ही नहीं है। और आपको भी एक अंदर से गिल्ट फीलिंग होगी कि आप इस लायक है ही नहीं कि आप दूसरों की मदद कर सकें। बट दोस्तों, अगर आप ध्यान से देखें तो चाहे आप कम कमाएं या ज़्यादा कमाएं, आप थोड़ी बहुत मदद जरूर किसी न किसी की कर सकते हैं। और ऐसा करने के लिए आपको समय निकालना चाहिए, सोचना चाहिए इसके बारे में। और जब भी आप अपनी कमाई का एक छोटा सा हिस्सा जो भी आपको ठीक लगता हो उससे अगर आप दूसरे जरूरतमंद अगले लोगों की मदद करते हैं तो आपको हमेशा आपके mindset में याद रहेगा कि दुनिया में से कितने करोड़ों लोग हैं जो अपनी सिर्फ बेसिक बुनियादी ज़रूरतें जैसे कि रोटी, कपड़ा, मकान को भी अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं। और इस वजह से आपको हमेशा ये फीलिंग होगी कि आपको भगवान ने इस काबिल तो समझा ही है, आप इतने काबिल तो है ही कि आप थोड़ी बहुत मदद कर सकें और अपनी खुद की ज़रूरतों को पूरा कर सकें। और सबसे बड़ी बात कि जब आप ये चीज़ देखेंगे कि दुनिया में किस तरह से लोग कितने परेशान हैं, तो आप अपने पैसों को लेकर जब अनाप शनाप खर्च करने की बात होगी तो आप ज़रूर अपने आप को रोक पाएंगे, फिजूल खर्ची को रोक पाएंगे और आप ज़्यादा से ज़्यादा बचत कर पाएंगे। तो ये है दूसरी चीज़ जो आपके mindset को पूरी तरह से चेंज कर सकती है पैसों को लेकर। इसके बाद जो तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आमदनी और खर्च के हिसाब किताब को लेकर। जी हाँ, आपके जो भी खर्च हो उसका आपको पूरा पूरा हिसाब किताब रखना है, जो भी आमदनी हो रही है उसका भी हिसाब आपको रखना है और आपको हमेशा ये देखते रहना है कि आपकी कमाई और आपके खर्च के बीच में क्या डिफरेंसेस आ रहे हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि आप जो कमा रहे हैं वो पूरा खर्च कर डाल रहे हैं, आपको पैसे कम पड़ रहे हैं, या फिर कहीं ऐसा तो नहीं कि आप यहाँ पे ज़रूरत से ज़्यादा किसी चीज़ पे खर्च कर रहे हैं। ये सारी बातें आपको तभी समझ में आएंगी जब आप अपने सभी खर्चों का हिसाब किताब रखेंगे। और दोस्तों, इसके बाद जो चौथी चीज़ जो आपके mindset को पूरी तरह से बदल सकती है वो आपको ये समझना होगा कि पैसे का सारा खेल mindset से जुड़ा हुआ है और नियम से जुड़ा हुआ है। जो आदमी पैसों को लेकर नियम पे चलता है और अनुशासन के साथ अपने पैसों को आगे बढ़ाने के बारे में सोचता है, वही आदमी यहाँ पे ठीक ढंग से लॉन्ग टर्म में अमीर बन पाता है और बने रह पाता है। अदरवाइज अगर आप फटाफट चाहे जितने पैसे बना ले, जितने पैसे कमा लें, लेकिन अगर आपके अंदर अनुशासन नहीं है पैसों को लेकर तो आप उस पैसे को अपने पास रख नहीं पाएंगे और इधर उधर खर्च होके आपको वापस उसी हालत में पहुंच जाएंगे जिस लायक आप होंगे। तो mindset को बदलने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप अनुशासन का पालन करें, आप नियम को जो भी बनाए अपने लिए, खर्च करने का नियम हो या फिर कमाने का नियम हो, जो भी आपके नियम हो वो नियम को तय करें और उन नियमों का पालन करें। अब दोस्तों, बात करें कि आपको पैसों को लेकर कौन से नियम का पालन करना चाहिए, तो पैसे को लेकर बहुत सारे अलग अलग नियम हो सकते हैं और आप अपने खुद के भी नियम बना सकते हैं। बहुत सारे लोग अलग तरह के नियम यहाँ पे यूज़ करते हैं, जैसे कि कुछ लोग यहाँ पे शनिवार के दिन कोई आभूषण या फिर लोहे का सामान नहीं खरीदते हैं, या फिर कुछ लोग हफ्ते में कोई एक दिन डिसाइड कर लेते हैं, जैसे कि फ्राइडे को वे कुछ भी खर्च नहीं करेंगे। इस तरह से काफ़ी कुछ बचत होती है। या फिर कुछ लोग यहाँ पे पे your self first का जो नियम है उसे अपनाते हैं और सबसे पहले उनको जो भी कमाई होती है उस कमाई का एक हिस्सा यानी कि 10%, 20%, 30% जो भी वो बचत करना चाहते हैं उस पैसे को दूसरे अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं और बाकी पैसे बचे हुए जो होते हैं उसी से वो अपने सारे खर्चों को पूरा करते हैं। इसके अलावा लोग 5% बाय 7 डेज का जो रूल है वो भी अपनाते हैं, यानी कि इस नियम के अनुसार अगर आपकी जो भी आमदनी हो उसका अगर 5% से ज़्यादा का कोई भी वैल्यू का कोई चीज़ आप खरीद रहे हैं, जैसे कि आपकी आमदनी है 10,000 रुपये पर मंथ और उसमें से 5% यानी कि 500 रुपये के ऊपर की कोई भी चीज़ आप खरीदते हैं तो आपको कम से कम 7 दिन का वेट करना है और उसके बाद से ही आपको वो चीज़ खरीदनी है। इन 7 दिनों में आपको अच्छी तरह से एहसास हो जाएगा कि आपको चीज़ सच में ज़रूरत है या नहीं है, और जो भी उसके अल्टरनेट विकल्प हैं वो भी आपको समझ में आ जाएंगे और फिर आप ये डिसाइड कर पाएंगे और आप बेहतर डिसीजन ले पाएंगे कि सच में आपको वो खर्च करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और ऐसा करके आप काफ़ी कुछ सेविंग कर सकते हैं। और दोस्तों इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि बजट को यूज़ करना, बजट के हिसाब से खर्च करना, या फिर जैसा मैंने पहले कहा कि एक अमाउंट फिक्स कर देना, इस अमाउंट से ऊपर कोई भी अगर आप खर्च करते हैं तो आप यहाँ पे अपने आप से कुछ क्वेश्चन जरूर पूछेंगे कि क्या सच में ये खर्च आपको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्या ये सच में खर्च जरूरी है या नहीं है, क्या सच में इस खर्च का कुछ फायदा आपको होने वाला है या फिर ये पैसा यहीं यूं ही वेस्ट होने वाला है, फिजूल खर्ची है। तो इन सारी चीज़ों से आपको काफ़ी कुछ हेल्प मिलेगी और आपका जो mindset है वो डेवलप होगा। तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो में मैंने जो भी आपसे बात की इन चीज़ों का आप अपनी लाइफ में जरूर इंप्लीमेंट करेंगे और ये चीज़ें आपको हेल्प करेंगी आप अपने mindset के लेवल पर बदलाव ला सकें और अमीर बनने के बारे में यहाँ पे आगे बढ़ सकें।
दोस्तों जैसे मैंने आपसे शुरुआत में कहा था NiyoX app के बारे में, NiyoX app पे अगर आप अपना सेविंग अकाउंट खोलते हैं तो आपको 7% तक का जो इंटरेस्ट है वो मिल सकता है। तो नीचे दिए लिंक से आप NiyoX app को जरूर डाउनलोड करें और 7% वाला अकाउंट जरूर खोलें। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अंत में इस वीडियो को देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।